नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल MASTERMIND में। साथियों, ये Current affairs का प्रैक्टिस टेस्ट नंबर पंद्रह है। अभी तक हमने इस चैनल पर एक से लेकर के चौदह तक करा दी है। अगर उन सारे वीडियो को नहीं देखे हैं तो एक बार जाइए, प्लेलिस्ट बना हुआ है वार्षिकांक 2021 करके, उन सारे वीडियो को एक बार आप ज़रूर देख लें। ये टेस्ट सीरीज जो है आपकी आगामी प्रतियोगिता परीक्षा जैसे कि railway, bank, SSC, UPSI, Bihar SI, BPSC, इन सबों में साथियों बहुत फ़ायदा करेगा। इसलिए एक भी जो है प्रैक्टिस टेस्ट को ना छोड़े। अगर आप पढ़ लिए हैं तो एक बार और यहाँ जो है रिवीजन कर लीजिए, देख लीजिए, आपको बहुत फ़ायदा करेगा मित्रों। तो साथियों, शुरू करने से पहले आज का मोटिवेशन है कि कुछ ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं है ज़िंदगी तुझसे, कुछ ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं है ज़िंदगी तुझसे, कुछ ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं है ज़िंदगी तुझसे, बस ये मेरा अगला कदम पिछले से बेहतरीन हो, बस मेरा अगला कदम पिछले से बेहतरीन हो। तो चलिए साथियों शुरू करते हैं। ये प्रैक्टिस टेस्ट नंबर पंद्रह है। देखेंगे हम लोग पहला क्वेश्चन जो कि आपके स्क्रीन पे है। क्या कहा जा रहा है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने किस मिशन के लिए चाचा चौधरी को शुभकर के रूप में चुना है? तो हाल ही में केंद्र सरकार ने चाचा चौधरी को जो है नमामि गंगे मिशन के लिए शुभकर के रूप में चुनने का काम किया है। ध्यान रखिएगा, नमामि गंगे मिशन के लिए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट को देखेंगे हम लोग दो को। दो में क्या कहा जा रहा है, हाल ही में तीन वर्षों के लिए पुनः किसे जो है राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में जो है तीन वर्षों के लिए पुनः राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष जो है रेखा शर्मा जी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट देखेंगे, कहा जा रहा है कि युवाओं के कौशल विकास हेतु किस मंत्रालय द्वारा हाल ही में पीएम दक्ष ऐप एवं पोर्टल जारी किया गया है? तो युवाओं के कौशल विकास हेतु सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा हाल ही में पीएम दक्ष ऐप एवं पोर्टल जारी किया गया है। ध्यान रखिएगा, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा यह जारी किया गया है। क्वेश्चन नंबर चार को देखेंगे। चार में क्या कहा जा रहा है कि भारतीय वायुसेना ने किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश में दुनिया के सबसे ऊंचे मोबाइल एयर ट्रैफिक कंट्रोल यानी कि एटीसी टावर का निर्माण किया है? तो भारतीय वायुसेना ने हाल ही में जो है लद्दाख में एटीसी टावर का निर्माण करने का काम किया है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच को। पाँच में क्या कहा जा रहा है कि हाल ही में एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक दो हज़ार इक्कीस संसद द्वारा पारित किया गया, यह किससे संबंधित है? तो हाल ही में जो है एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक दो हज़ार इक्कीस में संसद में पारित किया गया, ये राज्य तथा केंद्रशासित प्रदेश को ओबीसी सूची बनाने के अधिकार से है। इसको ध्यान रखिएगा, राज्य तथा केंद्रशासित प्रदेश को अपनी ओबीसी सूची बनाने के अधिकार से है।
क्वेश्चन नंबर छः को देखेंगे। छः में क्या कहा जा रहा है कि भारत का पहला वाटर प्लस शहर किसे घोषित किया गया है? तो भारत का जो है पहला वाटर प्लस शहर जो है इंदौर को घोषित किया गया है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सात को देखेंगे। सात में क्या कहा जा रहा है कि भारत के पहले हिमालयन फिल्म फेस्टिवल की मेजबानी किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा की जाएगी? किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा किया जाएगा भारत के पहले हिमालयन फिल्म फेस्टिवल की मेजबानी? तो ये लद्दाख के द्वारा हाल ही में किया गया है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर आठ को। आठ में क्या कहा जा रहा है, केंद्र सरकार द्वारा vehicle policy, vehicle scrap policy को लॉन्च किया गया, जिसके तहत जो है कमर्शियल एवं प्राइवेट गाड़ियों को कितने वर्ष के लिए के बाद जो है स्क्रैप पर स्क्रैप कर दिया जाएगा। यानी कि केंद्र सरकार द्वारा व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी को लॉन्च किया गया, जिसके तहत क्रम कमर्शियल और प्राइवेट जितनी गाड़ियां हैं इसको कितने वर्षों के बाद जो है स्क्रैप कर दिया जाएगा, ये पूछा जा रहा है। तो इसको जो है पंद्रह से बीस वर्षों के बाद इसको स्क्रैप कर दिया जाएगा, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नौ को देखेंगे। हाल ही में भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य एवं सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान को रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया, यह किस राज्य में स्थित है? तो ये कहाँ स्थित है? तो ये हरियाणा में स्थित है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर दस को देखेंगे। दस में क्या कहा जा रहा है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तकों में कौन सुमेलित नहीं है? अब चार को ऑप्शन दे रखा है, पूछ रहा है कि इन चारों ऑप्शन में से जो है कौन सुमेलित नहीं है। तो इन ए आइडियल वर्ल्ड जो है कुणाल बसु के द्वारा लिखा गया, एकदम सही है। एक्सेलेरेशन इंडिया जो है ए के जे अल्फोंस के द्वारा लिखा गया, ये भी सही है। How the earth got its beauty ये सुधा मूर्ति के द्वारा लिखा गया। लेकिन बालाकोट स्ट्राइक जो है ये अनु, अनुराधा राय के द्वारा ये नहीं लिखा गया है, यहीं पे हो जाएगा ये गलत, ये सुमिलित नहीं है। बाकी जो है यहाँ से एक से लेकर के तीन तक ये सुमिलित है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह को देखेंगे। किस भारतीय महिला को संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता जो है नियुक्त किया गया है? तो जोया अग्रवाल को जो है संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता नियुक्त किया गया है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर बारह, क्या कहा जा रहा है कि भारत के पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस समारोह की थीम क्या है? क्या थीम थी ये पूछा जा रहा है। पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस भारत का, तो क्या थीम था? Nation first always first, nation first always first, इसको ध्यान रखिएगा, nation first always first. Question number हम लोग तेरह को देखेंगे। तेरह में क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस देश में पहली बार मार्बर्ग वायरस का मामला सामने आया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो गिनी में जो है पहला मार्बर्ग जो है वायरस का मामला सामने आया था। क्वेश्चन नंबर चौदह को देखेंगे। सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला नेशनल पार्क कौन बन गया है? सैटेलाइट जो है फोन से लैस होने वाला भारत का पहला नेशनल पार्क काजीरंगा बन चुका है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह को देखेंगे। पंद्रह में क्या कहा जा रहा है, भारत का पहला स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत का परीक्षण किया गया, जिसका नाम क्या है? जिसका नाम क्या है? तो उसका नाम क्या था? विक्रांत, ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सोलह को देखेंगे। सोलह में क्या कहा जा रहा है कि राष्ट्रीय मानव अधिकार परिषद, जिसको हम लोग एन एच आर सी बोलते हैं, के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एन एच आर सी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अरुण कुमार मिश्रा जी को नियुक्त किया गया है, इसको ध्यान रखिएगा, अरुण कुमार मिश्रा जी। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्या क्या कहा जा रहा है कि हाल ही में जारी भारत में पर्यावरण की स्थिति रिपोर्ट 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो भारत को जो है एक सौ सत्रहवां स्थान प्राप्त हुआ है हाल ही में। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर अठारह को। पीएम नरेंद्र मोदी ने विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर पुणे में किस प्रोजेक्ट की शुरुआत की है? तो किस प्रोजेक्ट को जो है शुरुआत किया है? तो ई हंड्रेड प्रोजेक्ट को जो है पीएम नरेंद्र मोदी जी ने पुणे में जो है शुरुआत किया है, इसको ध्यान रखिएगा, ई हंड्रेड प्रोजेक्ट। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर उन्नीस, at night all blood is black पुस्तक के लिए किस व्यक्ति को इंटरनेशनल बुकर प्राइज दो हज़ार इक्कीस से सम्मानित किया गया है? तो ये डेविड डियोप को जो है, डेविड डियोप को जो है बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है 2021 में, डेविड डियोप के लिए को। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर बीस को देखेंगे। पुस्तक strategizing the player in my life के लेखक कौन है? सुनील गावस्कर या रवि शास्त्री या अनिल कुंबले या कपिल देव? तो साथियों ये रवि शास्त्री जी का पुस्तक है strategizing the player in my life, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर इक्कीस को देखेंगे। दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर सर्वाधिक बार चढ़ाई करने का रिकॉर्ड किस व्यक्ति ने बनाया है? तो सर्वाधिक बार रिकॉर्ड जो है किस व्यक्ति ने बनाया है? कामी रीता शेरपा जी ने, कामी रीता शेरपा जी ने। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर बाईस को। कहा जा रहा है कि स्वास्थ्य एवं कल्याण के क्षेत्र में बजट बीस इक्कीस की अपेक्षा बजट इक्कीस बाईस में कितना अधिक धनराशि का आवंटन हुआ है? तो एक सौ सैंतीस परसेंट का जो है धनराशि का आवंटन हुआ है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर तेईस को देखेंगे। किस राज्य सरकार ने अस्पताल में बेड की ऑनलाइन बुकिंग के लिए अमृत वाहिनी ऐप लॉन्च किया था? उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश या झारखंड या उड़ीसा? तो झारखंड जो है अमृत वाहिनी ऐप लॉन्च किया था अस्पताल में ऑनलाइन बेड के लिए बुकिंग के लिए, इसको ध्यान रखिएगा, झारखंड के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर चौबीस को बनाइए। चौबीस में क्या कहा जा रहा है? किस राज्य सरकार द्वारा घर पर कोविड मरीजों के इलाज की सुविधा के लिए संजीवनी परियोजना की शुरुआत की गई? पंजाब या हरियाणा या उत्तर प्रदेश या छत्तीसगढ़? तो ये हरियाणा सरकार के द्वारा जो है कोविड मरीजों के इलाज की सुविधा के लिए संजीवनी परियोजना की शुरुआत की गई थी, ध्यान रखिएगा हरियाणा सरकार। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पच्चीस को देखेंगे। कहा क्या कहा जा रहा है कि हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार बीस इक्कीस में भारत में सर्वाधिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि एफ डी आई किस देश से प्राप्त हुआ है? हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार बीस इक्कीस में भारत में सर्वाधिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि एफ डी आई किस देश से प्राप्त हुआ है? तो ये सिंगापुर से प्राप्त हुआ है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर छब्बीस को देखेंगे। छब्बीस में क्या कहा जा रहा है?
भारतीय नौसेना द्वारा सेवामुक्त किए गए आईएनएस राजपूत के संबंध में कौन सा कथन सही है? सेवामुक्त किए गए आईएनएस राजपूत, तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि कौन सा कथन सही है। पहला कथन दे रखा है यह भारत का पहला विध्वंस पोतक है, इसे जो है उन्नीस सौ अस्सी में नौसेना में शामिल किया गया था। तो साथियों कौन सा कथन सही है अब यहाँ पे आप लोग बताइए। तो यहाँ पे दोनों कथन सही है क्योंकि यह भारत का पहला विध्वंस पोतक था आईएनएस राजपूत और जो इसे उन्नीस सौ अस्सी में जो है नौसेना में शामिल किया गया था, तो इसलिए यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट सही है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सत्ताईस को। सत्ताईस में क्या कहा जा रहा है कि निम्न में से किसे सीबीआई के नए निदेशक के रूप में चुना गया है? सीबीआई के नए निदेशक के रूप में किसे चुन लिया गया है? तो सुबोध जायसवाल को जो है सीबीआई के नए निदेशक के रूप में चुन लिया गया है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस को बनाइए। मुक्त व्यापार समझौता यानी कि R C E P, R C E P को लागू करने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया है? आर सी ई पी को लागू करने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया है? तो आर सी ई पी को लागू करने वाला विश्व का पहला देश सिंगापुर बन गया है, यानी कि मुक्त व्यापार समझौता को। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर उनतीस को। भारतीय मूल के किस महिला को जो है अमेरिका की एसोसिएट अटॉर्नी जनरल के रूप में चुना गया है? भारतीय मूल के किस महिला को अमेरिका की एसोसिएट अटॉर्नी जनरल के रूप में चुन लिया गया है? तो ये विनीता गुप्ता जी को जो है एसोसिएट अटॉर्नी जनरल के रूप में चुन लिया गया है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीस को। तीस में क्या कहा जा रहा है कि भारतीय Railway द्वारा पहली ऑक्सीजन एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ तक चलाई गई? भारतीय Railway द्वारा पहली ऑक्सीजन एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ तक चलाई गई? तो भारतीय Railway द्वारा मुंबई से जो है विशाखापत्तनम तक जो है पहली ऑक्सीजन एक्सप्रेस चलाई गई थी। कहाँ? मुंबई से विशाखापत्तनम तक। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर इकतीस को। बाईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को मनाए गए पृथ्वी दिवस का थीम क्या था? बाईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, उसका थीम पूछा जा रहा है, तो उसका थीम था रीस्टोर आवर अर्थ। इसको ध्यान रखिएगा, restore our earth. Question number बत्तीस को बनाइए। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो वर्ल्ड जो है प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 में भारत को जो है एक सौ बयालीसवां जो है स्थान प्राप्त हुआ है, इसको ध्यान रखिएगा, एक सौ बयालीसवां। क्वेश्चन नंबर तैंतीस को बनाइए। चुनावी बॉन्ड दाता का नाम घोषित करने वाली पहली राजनीतिक पार्टी कौन बनी है? चुनावी बॉन्ड दाता का नाम घोषित करने वाली पहली राजनीतिक पार्टी कौन बन गई है? तो कौन बन गया है? झारखंड मुक्ति मोर्चा जो है ये चुनावी बॉन्ड दाता का नाम घोषित करने वाली पहली राजनीतिक पार्टी बन गई है झारखंड मुक्ति मोर्चा। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौंतीस को।
किस देश ने अपने नए चंद्र मिशन लूना 25 की घोषणा किया है? किस देश ने अपने नए चंद्र मिशन लूना 25 की घोषणा किया है? अमेरिका या चीन या जापान या रूस? तो कौन सा देश होगा? तो रूस ने जो है लूना 25 जो है इसकी घोषणा कर दिया है। क्वेश्चन नंबर हम लोग पैंतीस को बनाएंगे। पैंतीस में क्या कहा जा रहा है? पुस्तक द लिविंग माउंटेन किसके द्वारा लिखा गया? पुस्तक द लिविंग माउंटेन ये किसके द्वारा लिखा गया, जरा आप लोग बताएंगे। तो ये पुस्तक जो है अमिताभ घोष जी के द्वारा लिखा गया था, ध्यान रखिएगा, अमिताभ घोष के द्वारा, अमिताभ घोष के द्वारा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस को बनाइए। छत्तीस में क्या कहा जा रहा है कि वर्चुअली आयोजित पी फोर जी सम्मेलन 2021 की मेजबानी किस देश ने किया? पी फोर जी सम्मेलन 2021 की मेजबानी किस देश ने किया? तो ये दक्षिण कोरिया ने किया था, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस को देखते हैं। सैंतीस में क्या कहा जा रहा है? Global energy transition index, global energy transition index 2021 के संबंध में कौन सा कथन सही है? अब यहाँ पे चारों कथन को पढ़ना है और जवाब देना है। तो कह रहा है यह विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है, तो हाँ, ये विश्व आर्थिक मंच द्वारा जो है ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स जारी किया जाता है। यह प्रथम स्थान स्वीडन को प्राप्त हुआ, तो हाँ, इसमें जो है प्रथम स्थान स्वीडन को ही प्राप्त हुआ। भारत को जो है सत्ताईसवां स्थान प्राप्त हुआ, ये भी सही है। 2020 में भारत का स्थान चौहत्तरवां था। तो यहाँ पे चारों ऑप्शन सही हो जाएंगे, इसको ध्यान रखिए, यानी कि ये सभी हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर अड़तीस को बनाइए। अड़तीस में क्या कहा जा रहा है कि प्रतिदिन पंद्रह लाख लोगों को कोरोना टीका लगाने के लक्ष्य के साथ किस राज्य ने मिशन कवच कुंडल लॉन्च किया है? ध्यान रखिएगा, कवच कुंडल लॉन्च किया है कौन सा राज्य, बताएंगे उस राज्य का नाम क्या है? तो महाराष्ट्र जो है कवच कुंडल लॉन्च किया था मिशन, इसको ध्यान रखिएगा। इसका यह लक्ष्य था प्रतिदिन पंद्रह लाख लोगों को कोरोना टीका लगा दिया जाए, महाराष्ट्र। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर उनचालीस, कैम्ब्रिज एनर्जी रिसर्च एसोसिएट यानी कि सी ई आर ए द्वारा किसे वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण नेतृत्व पुरस्कार प्रदान किया गया है? नरेंद्र मोदी को या रामनाथ कोविंद जी को या प्रकाश जावड़ेकर को या योगी जी को? तो नरेंद्र मोदी जी को जो है सी ई आर ए यानी कि Cambridge energy research research associate वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण नेतृत्व पुरस्कार दिया गया। वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण नेतृत्व का पुरस्कार दिया गया नरेंद्र मोदी जी को। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर चालीस को, किस भारतीय बल्लेबाज को जनवरी माह के लिए ICC player of the month award 2021 से सम्मानित किया गया है?
तो ऋषभ पंत को जो है player of the month award 2021 से सम्मानित किया गया था, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस को बनाइए। राज्य के गरीब लोगों को सस्ते दरों पर भोजन उपलब्ध कराने के लिए के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने माँ किचन योजना की शुरुआत किया है? माँ किचन योजना की शुरुआत की गई है किस राज्य सरकार के द्वारा? तो ये हाल ही फिलहाल में पश्चिम बंगाल राज्य सरकार के द्वारा माँ किचन योजना की शुरुआत की गई थी। क्वेश्चन नंबर बयालीस को बनाइए। बयालीस में क्या कहा जा रहा है कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट यानी कि ई आई यू द्वारा जारी वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक 2020 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? यहाँ पे जो है ई आई यू के अनुसार बताना है कि कौन सा कथन सत्य है 2020 के सूचकांक के अनुसार। बयालीस के जवाब दीजिए। इसमें प्रथम स्थान नॉर्वे को प्राप्त हुआ है, यह भी बात सही है। दूसरा कह रहा है इस सूचकांक में भारत का स्थान तिरपनवा रहा, यह भी बात सही है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे दोनों कथन सही है। आगे हम लोग बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस को देखेंगे। टीबी मुक्त घोषित होने वाला देश का पहला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन बन गया है? टीबी मुक्त जो है घोषित होने वाला देश का पहला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन बन गया है? तो ये आपका लक्षद्वीप बन गया है। टीबी मुक्त होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप बन चुका है। आगे हम लोग बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर चौवालीस को देखेंगे। अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी माउंट कलीमंजारो पर चढ़ाई करने वाला विश्व का सबसे युवा पर्वतारोही कौन बन गया है? अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी जिसका नाम है माउंट कलीमंजारो पर चढ़ाई करने वाला विश्व का सबसे युवा पर्वतरोही पर्वत जो है रोही कौन बन गया है? अर्जुन शर्मा जी, पुनीत जायसवाल जी, विराट चंद्रा जी या प्रणय कुमार जी? तो ये कौन बन गए हैं? विराट चंद्रा जो है अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी माउंट कलीमंजारो पर चढ़ाई करने वाला विश्व का सबसे युवा पर्वतारोही बन गए हैं, पर्वतरोही बन गए हैं विराट चंद्रा जी। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस को देखेंगे। पैंतालीस में क्या कहा जा रहा है कि भारत के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? भारत के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो राउरकेला में किया जा रहा है, ध्यान रखिएगा, राउरकेला में किया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर छियालीस को बनाइए। कहा जा रहा है कि भारत का पहला खिलौना विनिर्माण क्लस्टर किस राज्य में खोले जाने की घोषणा किया गया है? खिलौना खिलौना विनिर्माण क्लस्टर किस राज्य में खोले जाने की घोषणा किया गया है? तो एक कर्नाटक में जो है खोले जाने की घोषणा किया गया है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस को बनाइए। किस राज्य सरकार के द्वारा कीवी मिशन योजना की शुरुआत की गई है? कीवी मिशन योजना की शुरुआत जो है उत्तराखंड सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस को बनाएंगे। बजट इक्कीस बाईस के तहत तीन साल में कितने मेगा टेक्सटाइल पार्क बनाने की योजना है? बजट इक्कीस बाईस के तहत तीन साल में कितने मेगा टेक्सटाइल पार्क बनाने की योजना है, ये पूछा जा रहा है। तो इसके तहत जो है सात जो है मेगा टेक्सटाइल पार्क बनाने की घोषणा किया गया है। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर उनचास। उनचास में क्या कहा जा रहा है कि कितने वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्ति को बजट इक्कीस बाईस में आईटीआर यानी कि इनकम टैक्स रिटर्न, आईटीआर यानी कि इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल करने में छूट दिया गया है। कितने वर्ष के उम्र के व्यक्ति को बजट इक्कीस बाईस में, तो पचहत्तर वर्ष के वर्ष से जो है अधिक उम्र के व्यक्ति को आईटीआर यानी कि इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल करने की छूट दे दी गई है पचहत्तर वर्ष से अधिक वाले व्यक्ति को। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पचास, इस सेट का लास्ट क्वेश्चन, अंत भला तो सब भला। कहा जा रहा है कि बजट इक्कीस बाईस में किस ऊर्जा मिशन को शुरू करने की योजना किया गया है? बजट इक्कीस बाईस में किस ऊर्जा मिशन को शुरू करने की योजना है? मीथेन ऊर्जा मिशन की, या ऑक्सीजन ऊर्जा मिशन की, या नाइट्रोजन ऊर्जा मिशन की, या हाइड्रोजन ऊर्जा मिशन की? तो साथियों क्या होगा जवाब, जरा आप लोग जाइए कमेंट बॉक्स में और इस क्वेश्चन का कमेंट करके बताइएगा हमें। आपके हमें कमेंट का इंतजार रहेगा। वीडियो देखने के लिए और साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को आप अपने सारे दोस्तों में शेयर कर दे, सारे ग्रुप में एक बार भेज दे ताकि वे लोग भी देख सकें। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।